Hello everyone, welcome to our YouTube channel. हमारा आज का सेशन Karl Pearson's Method पे लास्ट सेशन है। हमने बताया था कि Karl Pearson's Method में हम ओवरऑल सेवन फार्मूला डिस्कस करने वाले हैं और हर एक फार्मूले से आंसर सेम आएगा। But MCQs point of view से अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो नो डाउट आपके लिए हर एक फार्मूला इंपॉर्टेंट है। रीज़न बीइंग किसी भी फॉर्मूले पे बेस्ड क्वेश्चन पूछ सकता है एंड क्योंकि हमारे पास क्वेश्चन में सारी डिटेल्स दी रहती हैं और सिर्फ और सिर्फ हमें फॉर्मूले का एप्लीकेशन करना होता है, इसीलिए सातों फॉर्मूले आपके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो पांच फॉर्मूलाज हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था, आज हम लोग six and seven formula discuss करने वाले हैं। अगर कोई भी सेशन आपका मिस हुआ है तो सबके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां हमने डिटेल फार्मूला लर्न कराया है, साथ ही साथ उस पर एक क्वेश्चन भी सॉल्व करवाया है, सो that आप फॉर्मूले का डिटेल एप्लीकेशन समझ पाओ। क्लियर? अब देखो फिफ्थ, अब देखो six and seven formula simply हमारा डिपेंड करता है थर्ड फॉर्मूले पे। अब थर्ड फार्मूला हमने लर्न कराया था जब हमने थर्ड सेशन अपलोड किया था। सिंपली थर्ड फॉर्मूले पे जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ डी एक्स कर देंगे और जहाँ वाई है वहाँ डी वाई कर देंगे। बस यही हमारा formula number six and seven बनेगा। देखो देखो जो हमने फॉर्मूला बताया था, थर्ड फार्मूला हमने क्या बताया था, कोवेरियंस का फॉर्मूला बताया था, summation X Y minus summation X summation Y divided by N whole divided by, हमने ये बोला था कि अंडर रूट में एक जगह समेशन, एक जगह एक्स को ले लो और उसका स्क्वायर कर दो, तो ये हो गया summation X square minus summation X का whole square divided by N, जो कि यहाँ से हमने लिया, multiply by summation Y square, अब वाई को एक साइड लेंगे, माइनस समेशन वाई का whole square divided by N, जो कि ये दिया हुआ है। क्लियर? अब देखो जो formula number six and seven है, सिंपली क्या करेंगे, एक्स की जगह डी एक्स, वाई की जगह डी वाई, एक्स की जगह डी एक्स, वाई की जगह डी वाई, हर जगह यही करना है। ठीक है। तो अब आप पूछोगे कि ma'am D X D Y क्या होता है, ये भी हमने बताया हुआ है। डी एक्स मतलब सिंपली क्या होता है, एक्स माइनस मीन, और डी वाई मतलब क्या होता है, सिंपली वाई माइनस मीन। ठीक। अगर डी एक्स स्क्वायर कोई पूछे तो एक्स माइनस मीन का होल स्क्वायर, और डी वाई स्क्वायर अगर कोई पूछे तो सिंपली वाई माइनस मीन का होल स्क्वायर। क्लियर? ये तो होपफुली सबको लर्न हो गया होगा। अब फॉर्मूला सिक्स और सेवन ये कैसे है, देखो एक बार हम मीन लेंगे एक्चुअल मीन और एक बार हम मीन लेंगे अज्यूम्ड मीन। मतलब फॉर्मूले नंबर सिक्स में जो हम मीन लेंगे ना वो एक्चुअल मीन होगा, ठीक, और फॉर्मूला नंबर सेवन में अज्यूम्ड मीन लेंगे। अब अज्यूम्ड मीन कब लेते हैं, सिंपली जब हमें फॉर्मूले का, जब हमें कैलकुलेशन ईजी रखना होता है तो हम क्या लेते हैं, अज्यूम्ड मीन लेते हैं, अदरवाइज हम एक्चुअल मीन लेते हैं। तो फॉर्मूला नंबर सिक्स में याद रखना कि सारी मीन आपकी एक्चुअल होगी और फॉर्मूला नंबर सेवन में वही हम अज्यूम्ड लेंगे। होपफुली फॉर्मूला भी सबको लर्न हो गया होगा। क्लियर? सिंपली फॉर्मूला थर्ड फॉर्मूले से ही कनेक्टेड है।
तो ये भी लर्न करने का सिंपली यही तरीका है कि न्यूमरेटर में आपको summation d x d y minus summation d x summation d y divided by n. अब क्या करना कि जितनी x की वैल्यू है वो एक साइड लेके स्क्वायर कर देना और जितनी y की वैल्यू वो एक साइड लेके स्क्वायर कर देना। क्लियर? फॉर्मूले नंबर सिक्स में देखो हमने लिखा भी है कि d x is equal to क्या होगा, x minus mean, d y क्या होगा, y माइनस मीन। मतलब हम यहाँ किसकी मीन, कौन से मीन की बात करें बेटा, एक्चुअल मीन की। बट फॉर्मूले नंबर सेवन में हम इसको शॉर्टकट मेथड की हेल्प से यूज़ करेंगे और x माइनस अज्यूम्ड मीन लेंगे, y माइनस अज्यूम्ड मीन लेंगे। सिर्फ और सिर्फ इतना ही डिफरेंस है, बाकी फॉर्मूला दोनों ही केसेस में सेम होगा। जो फॉर्मूला नंबर सिक्स है वही फॉर्मूला नंबर सेवन भी है। क्लियर? सिर्फ और सिर्फ चेंज किस में आएगा, मीन में। अगेन देखो सेम क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे, पहले फॉर्मूला नंबर सिक्स से फिर फॉर्मूला नंबर सेवन में, सेवन से। दोनों में डिफरेंस क्या है, पहले हमने बताया कि फॉर्मूला नंबर सिक्स में हम लोग एक्चुअल मीन यूज़ करेंगे और सेवन में हम लोग अज्यूम्ड मीन यूज़ करेंगे। तो देखो सबसे पहले हमारे पास वैल्यू दी है एक्स की वन टू थ्री फोर फाइव। हमें क्या चाहिए, डी एक्स चाहिए, डी एक्स का स्क्वायर चाहिए, ठीक। वैसे अगर हमारे पास y की वैल्यू देखी जाए तो y की वैल्यू दी है टू फोर एट, इसकी जगह हमने रखा है सिक्स टेन। अगेन हमें वैल्यू चाहिए dy की और dy स्क्वायर की, और लास्टली हमें वैल्यू चाहिए dx dy की। तो सबसे पहले फॉर्मूला नंबर सिक्स में हम लोग क्या लेंगे, एक्चुअल मीन लेंगे। तो एक्चुअल मीन कितना आ रहा था, थ्री आ रहा था, और एक्चुअल मीन y का कितना आ रहा था, सिक्स। बस dx निकाल लो, minus two minus one zero one two, और स्क्वायर निकालेंगे तो फोर वन ज़ीरो वन फोर। वैसे dy निकाल लेते हैं, minus four minus two two zero four, और ये हो जाएगा sixteen four four zero sixteen. अब dx और dy को मल्टीप्लाई किए थे तो आएगा फोर टू एट टू ज़ीरो ज़ीरो एट, ठीक। हमें सबका टोटल चाहिए, dx dy का टोटल चाहिए, dx का, dx स्क्वायर, सबका टोटल चाहिए। इसका टोटल कितना आ रहा है, ज़ीरो, इसका आएगा टेन, इसका आएगा ज़ीरो, फोर्टी एंड एटीन। अब देखो फॉर्मूला क्या था, साथ ही साथ लर्न करना है इसलिए हम फिर से बता रहे हैं, summation d x d y minus summation d x summation d y divided by n whole divided by under root. अब क्या करेंगे, x को एक साइड ले लो बेटा, तो summation d x square minus summation d x का square divided by n, summation d y square minus summation d y का whole square divided by n.
बस वैल्यूज़ पुट करना है। Summation d x d y हमने कैलकुलेट किया था, आया था 18, और देखो समेशन डी एक्स और डी वाई की वैल्यू कितनी आई थी, 0, तो ये कितनी हो जाएगी 0। Under root summation d x square की वैल्यू आई थी 10 माइनस समेशन डी एक्स की वैल्यू कितनी आई थी 0, इसीलिए हम इसको यहाँ पे कंसिडर नहीं करें, यहाँ पे 0 लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर न्यूमरेटर में वैल्यू 0 है तो 0 ही आएगा। समेशन डी वाई स्क्वायर की वैल्यू आई थी 40 माइनस समेशन डी वाई की वैल्यू कितनी आई थी 0, तो 0 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 0। अब अल्टीमेटली वैल्यू कितनी बची 18 divided by under root 10 minus 0 10 हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय 40 माइनस 0 कितना हो जाएगा 40। अगेन जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आएगा 18 डिवाइडेड बाय 20 और 0.90। क्लियर? तो ये हमारा सिक्स्थ फॉर्मूला था और सिक्स्थ फॉर्मूले से भी हमारा आंसर कितना आया है 0.90। हमने पहले बताया कोई भी फॉर्मूले का एप्लीकेशन करो आपका आंसर सेम आएगा, बट क्योंकि हमें फॉर्मूले का एप्लीकेशन बताना था इसीलिए हमने ये क्वेश्चन डिटेल में सॉल्व करवाया है। अब हम सेवेंथ फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे जहां हम एक्चुअल मीन नहीं लेकर के अज्यूम्ड मीन की हेल्प से कैलकुलेशन करेंगे। अब लास्ट फॉर्मूला हम लोग देखेंगे फॉर्मूला नंबर 7, और फॉर्मूला नंबर 7 में सिर्फ डिफरेंस क्या है कि जब हम डी एक्स का कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ हम एक्चुअल मीन लेते हैं, एंड फॉर्मूला नंबर 7 में जब हम डी एक्स का कैलकुलेशन करते हैं तो एक्चुअल मीन की जगह अज्यूम्ड मीन की हेल्प से कैलकुलेशन होगा। क्लियर? सिर्फ इतना सा ही डिफरेंस है, बाकी पूरा फॉर्मूला सेम है। अब देखो मेरे पास क्वेश्चन वही है और इसी क्वेश्चन से हमने बाकी सारे के सारे फॉर्मूलाज आपको एक्सप्लेन किए हैं। लास्ट फॉर्मूला भी हम लोग देख लेते हैं। हमारे पास एक्स की वैल्यू दी हुई है, हमारे पास एक्स की वैल्यू अभी भी कितनी दी है 1 2 3 4 5। अब देखो इसका एक्चुअल मीन लेंगे तब भी 3 आएगा, और अगर अज्यूम्ड मीन लें तब भी तो हम 3 ही लेंगे, ठीक। तो नो डाउट जो dx की वैल्यू अभी पहले हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था तब आई थी, सेम dx की वैल्यू एंड dx स्क्वायर की वैल्यू आएगी, ठीक। तो हम आगे क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे हैं। अगेन अगर हम y की बात करें तो y मेरे पास है 2 4 8 6 10। पहले हमने बताया था कि हम इसको 6 लेंगे। अब देखो इसमें जब हमने एक्चुअल मीन कैलकुलेट किया था तो हमारा एक्चुअल मीन आया था 6 एंड अज्यूम्ड मीन भी तो हम 6 ही लेंगे। क्यों? क्योंकि हम हमेशा मिड वैल्यू लेते हैं। अज्यूम्ड मीन मतलब क्या होता है, जो मिड वैल्यू होती है। क्लियर? तो इस केस में भी मेरा dy and dy square same आएगा, सब कुछ सेम आएगा। जैसे हमने एक्चुअल मीन से किया था फॉर्मूला नंबर 6 से, वैसे ही फॉर्मूला नंबर 7 से सेम आंसर आने वाला है। अब क्योंकि इस क्वेश्चन में हमारे पास एक्चुअल मीन और अज्यूम्ड मीन ऑलमोस्ट सेम था, बट जनरली ऐसा नहीं होता, बहुत सारे क्वेश्चंस में एक्चुअल मीन और अज्यूम्ड मीन डिफरेंट भी होता है। क्लियर? तो formula number 6 and formula number 7 की हेल्प से हम नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपको एक और क्वेश्चन भी सॉल्व करवा देंगे, सो that आपको ये चीज़ क्लियर हो जाए कि एक्चुअल मीन और अज्यूम्ड मीन अगर डिफर भी कर रहा है तो भी हमारा आंसर हमेशा क्या आता है, सेम आता है। अब क्योंकि इसमें मेरे पास अज्यूम्ड मीन कितना आया है 3 और y का अज्यूम्ड मीन कितना है अगेन 6, तो सेम जैसे हमने फॉर्मूला नंबर 6 सॉल्व कराया वैसे ही फॉर्मूला नंबर 7 की हेल्प से भी क्वेश्चन सॉल्व होगा, क्योंकि फॉर्मूला नंबर 6 एंड 7 क्या है, सेम है। क्लियर? तो ये क्वेश्चन आप लोग खुद से सॉल्व करके ट्राई कर लेना।
एंड सारे फॉर्मूलाज क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट थे इसलिए हमने हर एक फॉर्मूले पे डिटेल डिस्कशन करके एक पर्टिकुलर क्वेश्चन आपको सॉल्व करवा दिया है, सो that आपको सारे फॉर्मूलाज का एप्लीकेशन समझ में आ जाए। नो डाउट अगर हम एमसीक्यूज़ की बात करें तो एमसीक्यूज़ में कभी भी इतना डिटेल में क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए नहीं आता। MCQs generally 1 to 2 marks carry करता है, तो यहाँ पे क्या होगा कि आपके पास फॉर्मूलेज की सारी वैल्यूज़ गिवन होंगी एंड एज पर फार्मूला आपको सीधे सीधे कोएफिशिएंट ऑफ correlation कैलकुलेट कर लेना होगा। बट शर्त यह है कि आपको हर एक फार्मूला याद होना चाहिए, तभी आप उस पर एमसीक्यूज़ के अकॉर्डिंग एप्लीकेशन कर पाओगे। होपफुली ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर होगा। सातों फॉर्मूला साथ ही साथ उम्मीद करते हैं कि सबको लर्न हो गया होगा। अब आगे जब हम एमसीक्यू सेशन रखेंगे Correlation का तो देखना हर एक फॉर्मूले पे आपको क्वेश्चन मिलेगा एंड बहुत ही ईजिली आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। आज हमारा लास्ट सेशन था related to Karl Pearson method. अब नेक्स्ट क्लास में क्योंकि Karl Pearson's Method से कई सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, कई पैटर्न पे आते हैं, CA foundation, CMA foundation and other competitive exams, तो नेक्स्ट क्लास हमारी डेडिकेटेड होगी कार्ल पियर्सन के एग्जाम्पल्स पे। वहाँ हम डिटेल सोल्यूशन कराएंगे, बट नो डाउट एमसीक्यूज अगर पूछ रहा है एग्जाम में तो उतना डिटेल क्वेश्चन नहीं पूछता है, बट स्टिल आपको एप्लीकेशन पता होना चाहिए कि किस तरीके से आप एप्लीकेशन करोगे। उम्मीद करते हैं कि आज की क्लास आप लोगों को प्रॉपरली समझ आई होगी। अगर कहीं पे भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो और साथ ही साथ आप हमसे टेलीग्राम पे भी कनेक्ट कर सकते हो, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अगर आपको आज की क्लास प्रॉपरली समझ आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना। हम लोग मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में, जहां हम लोग कार्ल पियर्सन के कुछ और एग्जाम्पल्स डील करेंगे। आज के लिए बस इतना। Thank you so much.